गुड मॉर्निंग बच्चो आज मैं आपको परिश्ट्रम का फल समझाऊंगी क्या होता है ये कहानी है इसके माध्यम से एक गाउं था गाउं में कई किसान रहते थे सबी किसान अपने अपने खेतों में कड़ी मेहनत करते थे उसी गाउं में लाल सिंग नामा के किसान भी र था वैं अकेले ही अपने खेत की जुताई करता उसमें बीज भोता सिचाई करता खार डालता और पूरे साल खेत की देखवाल करता था उसकी फसल गाउं के सबी किसानों से अच्छी होती थी इसलिए लाल सिंग एक धनी किसान माना जाता था आस पास के गाउं में उसका बने और गाओं में उसके पुत्र की भी यस और कीरती फैले इकलोती और लाडली संतान का लाल सिंग ने बहुत ही प्यार से लालन पालन किया और पढ़ाया लिखाया अब जब रूप सिंग काम करने के योग हो गया तो लाल सिंग ने सोचा कि अब पुत्र को भी कारे का प्रे परन्तु उसका पुत्र रूप सिंग उसकी एक नहीं सुनता था लाल सिंग ने उसे कई बार समझाया कि बेटा परिश्रम से ही जिन्दगी का गुजर वसर होता है पर उसके कान पर जूत तक नहीं रेंगती उसे परिश्रम करना अच्छा ही नहीं लगता था लाल सिंग खुद बीमार पड़ गया अब उसे अपने पुत्र की चिंता सताने लगी तो क्या चिंता सताने लगी यह मैं आपको पाठ के दूसरे भाग में समझाओंगी